नमस्कार, EXCELLENCE LEARNERS के ऑनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज इस क्लास में बातें होंगी एक पोम की जिसका हेडिंग है Lions and Ant. Student, इस पोएट्री को कंपोज किया है एक कैनेडियन अमेरिकन पोएट जिनका नाम था walt mason. यही है walt mason आज के इस पोएट पोम के कंपोजर। स्टूडेंट, walt mason ने हमेशा कहानी स्टाइल में पोम को लिखा है। मतलब इनकी पोएट्री में कोई न कोई एक कहानी होती है, ये कहानी को पोम के माध्यम से रिप्रेजेंट करते हैं और इस तरह की जो पोएट्री होती है उसे हम कहते हैं बैलेट। तो बैलेट लिखा है इन्होंने और इसमें दो तरह की सिचुएशन, जो प्रेजेंट पोएट्री है हमारी, उसमें दो तरह की सिचुएशन को इन्होंने पोर्ट्रेट किया है, इलस्ट्रेट किया है और लिखा है। हालांकि पूरी की पो-, पूरी पोएट्री एक ही स्टैंजा में है, लेकिन चूंकि दो अलग-अलग घटनाओं का जिक्र किया है इसमें, तो मैंने आपके लिए इसे दो अलग स्टैंजा में बांट रखा है ताकि पोएट्री हमें समझ में आए। स्टूडेंट, इसमें एक, एक एपिसोड जो है उसमें एक हंटर है और हंटर का इनकाउंटर होता है lion के साथ। फिर दूसरा एपिसोड में सेम हंटर है, लेकिन इस बार उसका इनकाउंटर होता है एंट के साथ, चींटी के साथ। तो वह किस तरीके से दोनों को हैंडल करता है यह बारे में बताया गया है बच्चों। Lion यहाँ पर बिगर प्रॉब्लम को बताया गया है, तो इनकाउंटर विथ एंट को स्मॉलर प्रॉब्लम को बताया गया है। और ज़िंदगी में बिगर प्रॉब्लम और स्मॉलर प्रॉब्लम जब हमारे सामने आता है तो how do face with them, यह भी इसमें बताने की कोशिश की गई है। तो आइए स्टार्ट करते हैं पोइट्री को। अपना बुक, पेन, पेपर लेकर आप रेडी हो जाइए। I start. Once a hunter met a lion near the hungry creature's lair, and the way that the lion maltreated him was decidedly unfair. Once upon a time, अधिकतर आपने पोएट्री देखा होगा, अ, अ, स्टोरी देखा होगा, इसी लाइन से शुरू होती है। सेम उसी स्टाइल को फॉलो किया है पोएट ने यहाँ और लिखते हैं once a hunter met a lion. एक बार एक हंटर lion से मिला, near the hungry creature's lair. Lion कैसा था? हंग्री था। कहाँ था? क्रीटर्स लेयर, मतलब वह जगह जहाँ lion रहता है। कहाँ रहता है lion? जी हाँ, ठीक कहा आपने। Lion के रहने के स्थान को हम इंग्लिश में डेन कहते हैं और हिंदी में गुफा। तो एक शेर के गुफा के पास एक शिकारी पहुंचा, शिकारी मिला शेर से। वह शेर कैसा था?
भूखा था और बड़े अजीब ढंग से उसने हमला कर दिया शिकारी के ऊपर। But the hunter never whimpered when the surgeon with his thread sewed up 47 gashes in his mutilated head. अब देखिए, शेर से सामना हुआ, शिकारी था, संभवतः शिकारी ने गोली चलाई होगी, शेर को लगा होगा और शेर ने भी झपट्टा जब मारा था तो शिकारी घायल हो गया था। उसके चेहरे पर 47 घाव के निशान बन गए थे। और जब डॉक्टर, सर्जन मतलब कैसा डॉक्टर जो ऑपरेशन करता है, जब वो सर्जन के पास गया हंटर, तो हंटर रोया नहीं। व्हिम्पर्ड मतलब रोना, क्राई करना, दर्द से चिल्लाना। नेवर हैम्पर्ड मतलब नहीं रोया। कब? जबकि सर्जन टांका लगा रहा था, स्टिच कर रहा था उसके 47 गैसेस घाव को इन his mutilated head, जो उसके शरीर चेहरे पर लगा था, म्यूटिलेटेड मतलब घायल चेहरे पर लगा था, वहाँ पर उसने जब डॉक्टर ने सिलाई की, टांके लगाए, तो उस दर्द को बड़े आसानी से झेल गया। कौन? Hunter. And showed the scar in trophy. और जब उसके घाव भर गए तो घाव के तो निशान तो रह ही गए होंगे ना। स्केयर मतलब घाव के निशान, ऑन that place. अपने घाव को बड़े वह शान शौकत से लोगों को दिखाता तो उसे इसमें उसकी प्रशंसा होती, वह फेमस हो गया। क्यों? क्योंकि उसने शेर से लड़ाई लड़ी थी, शेर के ऊपर विजय प्राप्त की थी। हालांकि इस दरमियान उसे 47 टांके भी लगे थे, but he shows all this things like a bravery deed, है ना। अपने इस काम को वह बहादुरी का एक काम बताकर लोगों को दिखाता था। And he always bless the lion, उस lion को भी धन्यवाद देता था। किस lion को? That has camped upon his frame. Camped upon his frame मतलब हुआ बच्चों, जिसने उसके ऊपर हमला किया था, उस शेर को भी यह ब-, यह बधाई देता था, धन्यवाद देता था। क्यों? क्योंकि शेर ने उसके ऊपर हमला किया, तब तो इसने शेर का सामना किया, शेर के ऊपर विजय प्राप्त की, इसे घाव के निशान आए, और ये घाव के निशान क्या थे? उसके लिए विजय प्रतीक थे, उसके लिए एक प्रकार से न, उसका विक्ट्री का साइन था, एक ट्रॉफी था। तो यह था पहला एपिसोड। अब देखिए क्या हुआ। वंस that Hunter, एक बार फिर वही hunter, absent minded. Student, absent minded एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब है अनमने ढंग से, मतलब वो कुछ और सोच रहा था। But sat upon a hill of ants. आपने देखा होगा मैदान में, खेत में, खलिहान में छोटी छोटी जो चींटियां होती है ना, वह मिट्टी का एक पहाड़ जैसा बना लेती है, है ना, उसके अंदर उसकी कॉलोनी होती है। तो उसी हिल पर, एंट हिल पर जाकर वह बैठ गया। कौन बैठ गया? हंटर बैठ गया। And about a million bit him and you should have seen him dance. और जब बैठा तो मिलियन एंट ने एक साथ उसके ऊपर हमला कर दिया, उसे काटना शुरू कर दिया और फिर उस एंट से बचने के लिए यह शिकारी जो है डांस करने लगा, मतलब पाँव इधर उधर पटकने लगा ताकि उसके शरीर पर जो उसके पाँव में एंट लगे हुए हैं वह दूर भाग जाए और पोएट को लगा कि वह डांस कर रहा है। And he used up lots of language of deep magenta tint. उसके शरीर पर जो है लाल लाल दाग बन गए एंट के काटने से, और इसकी जो भाषा है, जो शिकारी जो है वो लगभग गालियां बक रहा था, है ना। Used lots of language of deep magenta tint and apostrophize the insect. और एपोस्ट्रोफाइज मतलब गालियां यहाँ पर है, एपोस्ट्रोफाइज मतलब होता है बुलाना, कॉल करना। तो वह बुला रहा था, वह पुकार रहा था इंसेक्ट को in a style unfit to print. इस तरह की भाषा का प्रयोग कर रहा था, मतलब यहाँ पर हिंट दे रहे हैं पोएट कि वह लगभग गाली बक रहा था और ऐसी उसकी लैंग्वेज गंदी थी कि it is not here to be printed, कि मैं उसे यहाँ पर प्रिंट नहीं कर पाऊंगा, अनफिट टू प्रिंट इसलिए लिखा है। And this is thus with worldly troubles when the big ones come along. और अब जो पोएट है अपने कविता का मकसद बता रहे हैं, हमें प्रीच कर रहे हैं, उपदेश कर रहे हैं कि ठीक ऐसा ही होता है हमारे ज़िंदगी में जब ट्रबल आती है। कैसे भाई? We serenely go to meet them feeling valiant, bold and strong, but the very little worries with their poison sting and smarts. कि जब हमारे पास बड़े बड़े प्रॉब्लम आते हैं तो वी फीलिंग वैलेंट, वैलेंट मतलब साहसी, बोल्ड भी मतलब साहसी, दोनों सिनोनिम है। हम साहस के साथ उस प्रॉब्लम को आप फेस करते हैं। किस प्रॉब्लम को? जो बिगर प्रॉब्लम होता है, like attack of lion, it was a bigger problem, हम उसे सामना करते हैं बड़े इत्मीनान ढंग से। लेकिन जो छोटे प्रॉब्लम होते हैं, very little, very means anxiety, हमें थोड़ा सा परेशान कर देता है वह प्रॉब्लम जो छोटा होता है और पॉइजन की तरह स्टिंग करता है हमारे बॉडी में, right. Smart put the lid upon the courage. और इस छोटे प्रॉब्लम में क्या हो जाता है, हमारा करेज जो होता है ढक जाता है, डिसअपियर हो जाता है, मेक्स अस ग्रे, हमें ग्रे कर देता है। ग्रे मतलब simply grey is the name, is the is a kind of colour, एक प्रकार का रंग है। लेकिन ग्रे को जो पोएटिक डिवाइस में यूज़ किया गया है, पोएट ने जो यूज़ किया है, इसका मतलब होता है बूढ़ा, एज्ड, मतलब ऐसा लगता है कि we have lost our energy, हमारी एनर्जी ख़त्म हो जाती है, हम बूढ़े जैसे हो जाते हैं, ग्रे हो जाते हैं, and break out our hearts, और अपना दिल टूट जाता है। कब? जब हम छोटे छोटे प्रॉब्लम का सामना करते हैं। So student, it was the line by line description of this poetry, और मुझे पक्का विश्वास है पोम तो आपको समझ में आ गई होगी, लायंस एंड एंट्स। अब बारी आपकी, अगर आप हमारे चैनल पर अब तक नए हैं या अब तक आपने हमारे चैनल का सब्स-, को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, और हाँ, सब्सक्राइब करने वक्त इस बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जब मैं यहाँ से कुछ वीडियो अपलोड करूँ उसकी जानकारी तुरंत आप तक पहुँचे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बार किसी नए व्याख्यान के साथ, किसी नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। धन्यवाद।